जानिब वो रास्ता तमाम हुआ, मैं गुजरता रहा और ये सफर आसमान हुआ। साथियों, ढाई साल में अपने Exampur परिवार को 100 करोड़ व्यूज समर्पित होने पर पूरे अपनी फैकल्टी स्टाफ, अपने पूरे सपोर्ट स्टाफ, एडिटर, टाइपिस्ट, छोटे से लेकर सभी बड़ों को बहुत बहुत धन्यवाद। और सबसे बड़ा धन्यवाद हमारे सभी उन विद्यार्थियों को, उनके परिवार वालों को, जिन्होंने हम पर भरोसा किया और हमें इतने कम समय में बिल्कुल एकदम छोटे से Exampur को आज 100 करोड़ व्यूज तक पहुंचाया। आप सभी का एक बार फिर से बहुत ज्यादा धन्यवाद।
हेलो स्टूडेंट्स, हम Exampur कलम से क्रांति, मैं प्रीति आपका अपने परिवार Exampur में स्वागत करती हूँ। तो सबसे पहले तो good afternoon, very very good afternoon आप सभी को। बज चुके हैं दोपहर के एक और ठीक दोपहर के एक बजे होती है हमारी कंप्यूटर की क्लास। तो जल्दी से एक बार सभी स्टूडेंट सेशन को लाइक करके शेयर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट्स क्लास में लाइव आ सके। वेरी वेरी गुड आफ्टरनून सभी को, भाई जल्दी से आ जाओ, है ना। <clears throat> बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, फटाफट से सभी को आ जाना है। और आज हम क्या करने वाले हैं, तो आज हम वही अपने क्वेश्चंस करेंगे, टॉप 25, 30 जितने भी होते हैं आज की क्लास में, सब बहुत अच्छे खासे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हरियाणा वाले स्टूडेंट्स के लिए मैं बताती हूँ, मैंने कल क्लास ली थी, I think, uh, शायद डेढ़ दो घंटे की क्लास थी आपकी कल की, दोपहर एक बजे ही ली थी, जिसमें मैंने C, C plus plus, Python languages से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आपको कवर करवा दिए थे और उसकी पीडीएफ Haryana Exams By Exampuhr के टेलीग्राम ग्रुप पर भी डलवा दी थी, है ना। चलो तो आज से स्टार्ट करेंगे अपना सेशन जैसा कि हम लोग करते आ रहे हैं, स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक बिल्कुल कॉपी और पेन लेकर आप लोगों को बैठना है ताकि चीज़ों को आप लोग नोट कर सकें और जहां पर जो दिक्कत आए वो आप मुझसे पूछ सकें। चलिए तो शुरू किया जाए क्लास को। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वेरी वेरी गुड आफ्टरनून आप सभी को वंस अगेन। स्टार्ट करते हैं सेशन को क्वेश्चन नंबर वन के साथ। क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पर ये रहा और क्या दिया हुआ है पढ़ना है, बताना है। क्वेश्चन नंबर वन के लिए कौन सा ऑप्शन इस पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। डेली दोपहर एक बजे आपकी क्लास होती है। निम्नलिखित में से एक कंप्यूटर सिस्टम में कौन सा उपकरण कार्यात्मक रूप से कीबोर्ड के विपरीत होता है? Which of the following device in the computer system is functionally unlike a keyboard? Keyboard के अलावा आप इनमें से और कौन से सिस्टम के द्वारा वही काम कर सकते हो जो काम कीबोर्ड से किया जाता है? क्वेश्चन नंबर वन के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा बताना है आपको जल्दी से।
डी आंसर कैसे हो जाएगा भाई? मतलब हद है, डी आंसर कैसे होगा? कीबोर्ड जो काम करता है वो इनमें से और कौन कर सकता है? देखो बेसिकली कीबोर्ड का काम क्या होता है भाई, क्या करता है कीबोर्ड काम? कीबोर्ड अक्षर को प्रिंट करता है, A B C D one two three four, direction दिखाता है, डिलीट करता है, एंटर करता है, ये सारी चीजें करता है। तो यदि आपका कीबोर्ड खराब हो जाए तो आप काम कर सकते हैं माउस के जरिए, और अगर माउस खराब हो जाए तो कीबोर्ड से काम कर सकते हैं। कीबोर्ड और माउस दोनों एक दूसरे के पैरेलल होते हैं। ऑप्शन बी इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। माउस जिसका आविष्कार 1964 में डगलस एंगलबर्ट के द्वारा, डगलस एंगलबर्ट, इनके साथ साथ एक और व्यक्ति थे इनके फ्रेंड, उनका नाम था विलियम इंग्लिश। डगलस एंगलबर्ट के द्वारा विलियम इंग्लिश नाम के व्यक्ति के द्वारा माउस का आविष्कार किया गया था 1964 में। क्लियर है? अच्छा, माउस आया तो उससे रिलेटेड एक चीज है वो मैं आपको बताना चाहती हूँ, है ना, कीबोर्ड के बारे में ही है। अगर आपसे पूछा जाए कौन सी मॉडिफायर की होती है, मॉडिफायर कीज किनको कहा जाता है, बताइए जरा। कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा, चेक तो करूं मैं कि आप पढ़ भी रहे हो खुद से या नहीं। केवल एक बजे की क्लास होती है खत्म, फिर आप पढ़ते नहीं हो। मॉडिफायर की किसे कहा जाता है? इसको हम संशोधक भी कहते हैं, इसको संशोधक की या बटन भी कहा जाता है। ठीक है, मॉडिफायर की किसको कहते हैं? इसका एक और नाम है अल्फा न्यूमरिक की, इसको अल्फा न्यूमरिक की भी कहा जाता है। अल्फा न्यूमरिक की कितनी होती है और कौन कौन सी होती है, बताइए जरा। हाँ बिल्कुल ठीक है, अरे वाह, एप्लीकेशन पे पढ़ा है, अभी एप्लीकेशन पे पढ़ा है तो नहीं ग्यारह बजे। चलिए, इसका पीडीएफ मिलता है या नहीं मिलता? देखो मैं बता रही हूँ, जो मैं थ्योरी लिखवाती हूँ, मतलब अगर मैं कोई मतलब टॉपिक है जो मैं थ्योरेटिकल पढ़ा रही हूँ, थ्योरी की मैं पीडीएफ नहीं देती यूट्यूब वाली, जाहिर सी बात है, देखो एप्लीकेशन वालों को डेफिनेटली मिलती है, थ्योरी की पीडीएफ यूट्यूब वाले स्टूडेंट्स को नहीं देती। लेकिन हाँ, अगर मैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करवा रही हूँ, जैसे एमसीक्यू है, ये एमसीक्यू की पीडीएफ मैं आप लोगों को अपलोड करवा देती हूँ। परीक्षागढ़ टेलीग्राम ग्रुप है, वहां पर भी अपलोड होती है। Haryana exams by Exampur Telegram group है, वहां पर भी अपलोड होती है। और एग्जामपुर का ऑफिशियल एप्लीकेशन है, वहां पर भी अपलोड होती है। क्लियर? चलिए इन तीनों के बारे में बात कर रहे हैं। तो मॉडिफायर की, अल्फा न्यूमरिक की, ये पर्टिकुलरली तीन प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी होती है? इनमें आती है कंट्रोल की, ऑल्ट की, और कंट्रोल हो गई, ऑल्ट हो गई, शिफ्ट की।
ये तीनों बटन इसी के अंदर आते हैं। क्लियर? कंट्रोल की का इस्तेमाल पर्टिकुलरली किया जाता है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की शॉर्टकट की का इस्तेमाल करने के लिए। ऑल्ट की को ऑल्टरनेटिव की कहा जाता है। जो काम जो काम माउस का होता है वही काम आप ऑल्टरनेटिव की से कर सकते हो। ऑल्ट शिफ्ट की का इस्तेमाल किया जाता है सिंबल को, स्पेशल सिंबल को, चिन्ह को प्रिंट करने के लिए। अगर आप शिफ्ट के साथ वन दबाओगे तो वन पर जो स्पेशल कैरेक्टर होगा वो प्रिंट हो जाएगा। क्लियर है? ये तीनों होती हैं। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर सेकंड देखेंगे क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपको दिया हुआ है लिब्रे ऑफिस कैल्क का डिफॉल्ट फॉन्ट नेम क्या होता है। लिब्रे ऑफिस कैल्क का, मैम कल परसों तक एग्जाम पुर की मैराथन ले लीजिए, नौ को एग्जाम है। कौन से एग्जाम की बात कर रहे हैं आप? ट्रिपल सी के लिए? बाबू भैया, अच्छा बाबू भैया भी पढ़ रहे हैं। बताओ तो सही कौन से मैराथन की बात कर रहे हो, कौन से एग्जाम की बात कर रहे हो? ट्रिपल सी जब आप मुझे बताओगे तभी तो मैं उसका सॉल्यूशन बताऊंगी। चलो पढ़ लो पहले, अभी नहीं, पहले पढ़ लो उसके बाद पूछती हूँ। क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर क्या हो जाएगा? डेफिनेटली ऑप्शन बी होगा, लिबरेशन सेंस। लिबरेशन सेंस, ठीक है, ये होता है अगर मैं लिब्रे ऑफिस की बात करती हूँ। लेकिन अगर मैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की बात करती हूँ, एम एस वर्ड की बात करती हूँ, तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में बाय डिफॉल्ट भाषा होती है कैलिब्री। क्या होती है? कैलिब्री। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखेंगे क्या दिया हुआ है इसमें। थोड़ा जल्दी कर लो, फिर मैं लास्ट में आप लोगों को सारे सॉल्यूशन देती हूँ। दूरस्थ स्थान जैसे गूगल ड्राइव पर लिब्रे ऑफिस स्प्रेडशीट दस्तावेज को सहेजने के लिए, मैं आपको बताती हूँ एक चीज, ठीक है। देखो, चाहे आप लिब्रे ऑफिस पर काम कर रहे हो, लिब्रे ऑफिस सेम ऐसे ही है जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में दस्तावेज को बनाने के लिए एम एस वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है, लिब्रे ऑफिस में राइटर का इस्तेमाल होता है। एम एस ऑफिस में हम इस्तेमाल करते हैं किसका? एक्सेल शीट का, स्प्रेडशीट को बनाने के लिए, और लिब्रे ऑफिस में कैल्क का इस्तेमाल होता है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में प्रस्तुतिकरण बनाने के लिए एम एस पावर पॉइंट का इस्तेमाल होता है और लिब्रे ऑफिस में उसी को इम्प्रेस कहते हैं। दोनों एक दूसरे के पैरेलल चलते हैं। आपके ऊपर, आप चाहो तो लिब्रे ऑफिस पे भी वही काम कर सकते हो जो एम एस ऑफिस पे करते हैं। अब चाहे फाइल लिब्रे ऑफिस की हो चाहे एम एस ऑफिस की हो, अगर आप इनकी फाइल को गूगल ड्राइव पर डालना चाहते हैं, मतलब बहुत सारी फाइल हो गई है आपके कंप्यूटर की हार्ड ड्राइव को भर देती है, और अगर आप इन फाइल को गूगल ड्राइव पर डालना चाहते हो कि आपकी जो मेमोरी है वो कम खर्च हो, तो इसके लिए रिमोट सेव रिमोट का इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो इसके लिए सेव रिमोट का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे आपके लिब्रे ऑफिस या एम एस ऑफिस का डेटा डायरेक्ट इंटरनेट पर अपलोड हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर इंपॉर्टेंट है।
चुने गए टेक्स्ट का आकार बढ़ाने के लिए अगर आपने कोई टेक्स्ट लिखा है ना, जैसे मैंने लिखा यहाँ पर एग्जाम्पल, अगर मैं इस एग्जाम्पल को सेलेक्ट करती हूँ, ठीक है, अब मैं चाहती हूँ कि इसका साइज बढ़ जाए, इंक्रीज हो जाए, अब ये एग्जाम्पल थोड़ा सा बड़ा बड़ा लिखा दिखाई दे, तो इसके लिए कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है, बताइए जरा। हाँ, सेव रिमोट बिल्कुल ठीक होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर बताना है क्या आंसर होगा इसका। दो मिनट रुक जाओ भाई, पहले क्वेश्चन कर लो, उसके बाद आपके जो भी क्वेरीज होंगी पूछ लेना, ठीक है। कोशिश करेंगे कि 50 तक 45 तक क्वेश्चन कंप्लीट कर लें, फिर आपके जिस भी एग्जाम के क्वेश्चंस के बारे में पूछना है पूछ लेना। क्वेश्चन नंबर फोर के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन सी। देखो अगर आप टेक्स्ट को इंक्रीज करना चाहते हो तो कंट्रोल के साथ ये क्लोज ब्रैकेट आएगा। कैसे याद रखोगे? दबाना, बंद करना, जिसको जितना बंद करोगे वो उतना बढ़ता है। क्लोज ब्रैकेट फॉन्ट को इंक्रीज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ओपन ब्रैकेट अगर फॉन्ट को छोटा करना है तो इस्तेमाल होगा। क्लियर है? चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे। लिब्रे ऑफिस इंप्रेस, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है और अब तो ये हर जगह पूछा जा रहा है। हालांकि लिब्रे ऑफिस ट्रिपल सी के लिए इंपॉर्टेंट है ना, अदरवाइज तो ये सब में पूछा जा रहा है क्योंकि लिब्रे ऑफिस का ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। लिब्रे ऑफिस का अधिकतम जूम, ज्यादा से ज्यादा कितनी बड़ी बड़ी चीजों को देख सकते हो, तो अधिकतम जूम लिब्रे ऑफिस का होता है तीन हजार। कितना होता है? तीन हजार होता है। क्लियर है? अब कुछ चीजें मैं यहाँ पे लिखवा रही हूँ, उसको नोट कर लेना, ठीक है। देखो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का मिनिमम जूम होता है टेन परसेंट, मैक्सिमम होता है five hundred percent. M S Excel का मिनिमम जूम होता है टेन परसेंट, मैक्सिमम होता है चार सौ परसेंट। और एम एस पावर पॉइंट का मिनिमम जूम होता है टेन परसेंट, मैक्सिमम होता है चार सौ परसेंट। क्लियर है? एम एस लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का, अगर मैं इसी की बात करती हूँ लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का, तो इसका मिनिमम जूम कितना होता है? फाइव परसेंट और मैक्सिमम होता है थ्री थाउजेंड परसेंट। ठीक है, कितना होता है? तीन हजार प्रतिशत। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखो question number six, what is the full form of C M S? Computer की भाषा में सी एम एस की फुल फॉर्म क्या होती है? हाँ जी, तीन हजार बिल्कुल सही है। कंप्यूटर की भाषा में सी एम एस की फुल फॉर्म क्या होती है? सी एम एस का मतलब क्या होता है? तो कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम।
एक ऐसा सिस्टम जो कि इंटरनेट पर अपलोड हो रहे सारे कंटेंट को बड़ी बारीकी से देखता है। तो जो फाइल इंटरनेट पर अपलोड होती है पहले उसके कंटेंट को देखा जाता है, ठीक है। जैसे मूवी लॉन्च होती है तो पहले वो देखी जाती है, भाई कौन सी ग्रेड में लानी है इसको, ए मिलानी है, बी मिलानी है, सी मिलानी है, डी मिलानी है। सिमिलरली आपके कंटेंट को भी उसी हिसाब से तोड़ा जाता है और उसी को सीएमएस कहते हैं, ठीक है। अगर कोई दंगे फैलाने का काम कर रहा है तो डेफिनेटली उसका कंटेंट ना तो पब्लिश होता है, भले उसको जेल और कर देते हैं, क्योंकि आजकल हमारे में जो 26 फरवरी में कानून बने हैं, गाइडलाइंस बनी है इंटरनेट को या नेटवर्किंग, सोशल नेटवर्किंग साइट्स को लेकर, वो थोड़ी भयंकर अच्छी खासी हो गई है। यूआरएल को कितने भाग में बांटा जाता है या यूआरएल कितने भाग के होते हैं, बताइए जरा। यूआरएल टोटल कितने पार्ट्स के होते हैं? क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? तो यूआरएल की अगर मैं बात करती हूँ, इसकी फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। यूआरएल की फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। क्लियर है? हाँ। यूआरएल तीन भागों में बटे होते हैं, ये थ्री टाइप के होते हैं, मेजरली तीन पार्ट में डिवाइड होते हैं। यूआरएल की अगर मैं बात करती हूँ, कैसे? जब आप इसको लिखोगे ना, ये एक एड्रेस होता है। यूआरएल बेसिकली होता क्या है? तो यूआरएल वेब जो भी आप पेज देख रहे हो उन पेज के एड्रेस, पते को यूआरएल कहते हैं। जब भी आप कोई साइट खोलते हो, जैसे मैं बोलूं आप एग्जाम्पल ओपन करो, तो उसका एड्रेस ऐसे लिखा हुआ आएगा, एच टी टी पी फिर slash dot W W W dot Exampur dot com. और अगर आपने इस वेबसाइट का पहला पेज खोला है तो पहले पेज को बोलते हैं home page dot H T M L. Clear? अब ये तीन पार्ट में डिवाइड होता है, वो तीन पार्ट कौन कौन से होते हैं? तो पहला पार्ट इसको बोला जाता है प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल का मतलब होता है नियम व कानून का समूह। दूसरा होता है डोमेन नेम। डोमेन नेम का मतलब होता है आप कौन से वेबसाइट को ओपन कर रहे हो, Exampur dot com, Facebook dot com, Google dot com, Instagram dot com, ठीक है। होम पेज का मतलब ये तीसरा पार्ट होता है, इसको बोला जाता है पाथ। आप एग्जामपुर की कौन से पेज को देख रहे हो, क्लियर। तो प्रोटोकॉल, डोमेन नेम, पाथ, इन तीन चीजों में यूआरएल को बांटा जाता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर देखेंगे यहाँ पर एट, क्या दिया हुआ है? निम्नलिखित में से किसका उपयोग करके क्रिप्टो करेंसी का संग्रह किया जा सकता है? Crypto currency can be stored using which of the following? Crypto currency जैसे बिटकॉइन, बिटकॉइन एक क्रिप्टो करेंसी तो है, और आज के डेट में लाखों की संख्या में, आगे चल के तो मुझे लग रहा है करोड़ों की संख्या में पहुंच जाएगी, ठीक है। तो बिटकॉइन एक क्रिप्टो करेंसी है। अब क्रिप्टो करेंसी जिसको आप निकाल नहीं सकते बैंक में से, जो नोट की फॉर्म में नहीं होती, सिक्के के फॉर्म में नहीं होती, वो केवल इंटरनेट पर ट्रेवल करती है। तो बिटकॉइन को स्टोर करने के लिए आपके पास एक क्रिप्टो वॉलेट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? क्रिप्टो वॉलेट होना चाहिए। अच्छा, एक और क्वेश्चन है जो यहाँ बैंकिंग के स्टूडेंट होंगे मुझे लगता है बता देंगे।
ये क्लियर हो गया? क्रिप्टो वॉलेट बिल्कुल ठीक है। देखो एक क्वेश्चन है, अगर आप बैंक अकाउंट से, या फिर ऐसे लिखो, यदि आप शेयर, यदि आप शेयर खरीदना चाहते हैं, शेयर को खरीदने के लिए कौन सा अकाउंट होना अनिवार्य है, बताना जरा। शेयर को खरीदने के लिए कौन सा अकाउंट होना अनिवार्य है? शेयर के बारे में पता होगा, शेयर का मतलब क्या होता है? शेयर मार्केट में पैसा लग रहा है भाई, शेयर खरीद लो, उस कंपनी के शेयर बहुत बिक रहे हैं। शेयर का मतलब होता है उस कंपनी का हिस्सा। जैसे कोई कंपनी है, मैं बात करती हूँ, जैसे कोई कंपनी है, उसको दो लाख का प्रॉफिट हुआ है, अब वो दो लाख उस कंपनी के ही हैं। अब कंपनी उस दो लाख को शेयर में बांट देती है, अपने दो लाख को, मतलब कंपनी ने अपने दो सौ टुकड़े कर दिए, ठीक है। ये दो लाख का शेयर था, दो लाख टुकड़े कर दिए, ऐसे मान लो एक कंपनी के दो लाख टुकड़े हो गए, हर टुकड़ा किसी ना किसी प्राइस पर बिक रहा है। जैसे आप शेयर खरीदते हो, अब आप उस कंपनी के मेंबर हो जाते हो। अगर कंपनी ग्रो करती है तो आप लोगों के पैसे बढ़ जाते हैं। आपने कोई शेयर दस रुपए का खरीदा है, आज उस कंपनी की जो वैल्यू है वो एक करोड़ है, तो आपका दस रुपए सौ रुपए बन जाएगा। ये शेयर मार्केट होती है, शेयर्स खरीदते हैं। शेयर खरीदने के लिए कौन सा अकाउंट होना चाहिए? डीमैट अकाउंट का होना बहुत जरूरी है। डीमैट अकाउंट का इस्तेमाल शेयर खरीदने के लिए किया जाता है, ठीक है, पूछ सकता है। आगे क्वेश्चन नंबर देखेंगे नाइन क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी स्क्रीन अनधिकृत उपयोगकर्ताओं को आपकी फाइलों तक पहुंचाने से रोकती है? शेर कौन ही है भगवान, ये शैतानी कर रहे हो पता है आपको, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर नाइन का बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। शेर को कौन खरीदने की बात कर रहा है, मतलब हद है, क्या करोगे शेर को खरीद के? हाँ वो आपको ही नहीं छोड़ेगा फिर अगले दिन। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं तो क्या आंसर होगा? देखो अगर आप किसी के अनऑथराइज्ड एक्सेस से बचना चाहते हो, आप नहीं चाहते कि आपका छोटा भाई बहन आपके लैपटॉप को खोले, आप नहीं चाहते कि आप बाहर बैठे हुए हो, आपका फ्रेंड आपका फ़ोन उठाकर उसका मतलब फ़ोन को यूज़ कर रहा है ना, तो हम क्या करते हैं अपने फ़ोन को ताकि दूसरे लोग उसका इस्तेमाल ना कर पाएँ, हम उस पर लॉक लगाते हैं। ऑप्शन डी इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा। आज के टाइम में पचानवे परसेंट ऐसे लोग हैं जिन्हें जिनके फ़ोन में लॉक मिलेगा, और वो पाँच परसेंट लोग ऐसे हैं जिनके पास स्मार्टफोन नहीं है, जिनके पास नॉर्मल फ़ोन है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर देखेंगे टेन। जब कंप्यूटर शुरू होता है तो निम्न में से कौन सा प्रोग्राम मुख्य मेमोरी में सबसे पहले लोड होता है? Which of the following program is first loaded into main memory when the computer starts?
बिल्कुल ये वाली क्लास अटेंड कर सकते हो, डेफिनेटली इस क्लास से बहुत सी चीज़ें सीखने को मिलेंगी और इसलिए मैं बोलती हुई आई हूँ, मैं क्लास आपको एनसीईआरटी बेस्ड करवाती हूँ ताकि हर एक एग्जाम के लिए यूजफुल रहे। क्वेश्चन नंबर टेन, जब भी हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं कौन सी प्रक्रिया होती है? बूटिंग होती है। जैसे ही कंप्यूटर को शुरू किया जाता है उस टाइम पर कौन सी प्रक्रिया होती है? उस टाइम पर होती है बूटिंग। बूटिंग का मतलब क्या होता है? रोम की एक चिप होती है बायोस। बायोस एक रोम की चिप का नाम है। बायोस की फुल फॉर्म होती है basic input output system. Basic input output system, ये फुल फॉर्म होती है बायोस की। और जैसे ही बूटिंग की प्रक्रिया होती है ये एक टेस्ट करती है, उस टेस्ट को बोलते हैं पोस्ट टेस्ट। पोस्ट की फुल फॉर्म होती है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। क्या होती है? पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, ठीक है। और बूटिंग के दौरान ऑपरेटिंग सिस्टम को कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल किया जाता है। तो कंप्यूटर के अंदर सबसे पहले कौन सा प्रोग्राम चलता है? ऑपरेटिंग सिस्टम। किसकी मदद से? बायोस चिप की मदद से। बायोस रोम की चिप है, रोम एक नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है, स्थायी रूप की मेमोरी है, परमानेंट मेमोरी है। तो इतनी चीजें आपको इस क्वेश्चन से देखने को मिलती है। Next question number eleven, question number ग्यारह क्या दिया हुआ है? मोबाइल फोन में उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है, कौन से? नॉर्मली हम लोग कौन से मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं भाई? या तो हमारे पास एक नॉर्मल मोबाइल होता है या तो हमारे पास एप्पल कंपनी का फोन होता है। एप्पल कंपनी के मोबाइल फोन के अंदर मैक नाम का ऑपरेटिंग सिस्टम पाया जाता है जिसकी फुल फॉर्म है मैकिनटॉश। क्लियर है? नॉर्मल मोबाइल फोन के अंदर एंड्रॉयड नाम का ऑपरेटिंग सिस्टम पाया जाता है। कौन सा? एंड्रॉयड। पर जरूरी नहीं है एंड्रॉयड का इस्तेमाल करो, बहुत सारे और भी ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे विंडो, विंडो पाया जाता है। जब नोकिया लूमिया निकला था, याद है किसी को? नॉर्मल मोबाइल फोन के अंदर विंडो भी तो पाया जाता है। जब नोकिया लूमिया करके मोबाइल निकला, इसने बहुत पीक पकड़ी थी भाई साहब, एक साल में बहुत बिका था ये। तब कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल किया गया? तो मोबाइल फोन में भी विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम आ गया जो कंप्यूटर में इस्तेमाल होता था। लेकिन क्या उबंटू का भी कोई वर्जन है जिसको इस्तेमाल कर सकते हैं मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम के तौर पर? तो बिल्कुल उबंटू टच, ऑप्शन ए इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अच्छा एक और चीज, ये जो उबंटू है ना, उबंटू लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, याद है? लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का ही प्रारूप है उबंटू, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को इस्तेमाल करके ही बनाया गया है, ठीक है। अच्छा इसमें एक और चीज पूछ सकता है, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के कौन कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं? तो एक रेड हैट, ये भी इसी का एक प्रकार है, भाग है, हिस्सा है, पार्ट है। एक रेड हैट हो गया, एक हो जाएगा उबंटू जिसके बारे में अभी हम बात कर रहे हैं, और एक है इसके अंदर लाइनक्स मिंट। तो ये तीनों लाइनक्स के ही ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्लियर? आगे चलें, आगे देखते हैं, नोकिया लूमिया में विंडो आया था, तब लोगों ने बहुत मतलब बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, काफी लोगों के पास नोकिया लूमिया आ गया था, अच्छा फोन था, ठीक है। पहले थोड़ी ना इतने स्मार्टफोन इतने स्मार्ट हुआ करते थे। पहले याद है वो छोटे वाला फोन खेलते थे, उसमें एक ही गेम आता था, सांप सीढ़ी वाला, वो टिकर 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 सांप चलता रहता था और वो बढ़ता रहता था, है ना। टच हो जाएगा तो गेम ओवर हो जाएगा। बाउंस गेम आता था एक, नहीं नोकिया के फोन के अंदर। चलो क्वेश्चन नंबर 12 देखेंगे। निम्नलिखित में से वर्तमान में प्रसिद्ध प्रिंटर कौन सा है? सबसे ज्यादा पॉपुलर प्रिंटर आज की डेट में कौन सा होगा? हाँ, कीपैड वाला, कीपैड वाला ही तो। चलो बाकी फोन फोन होता है, जरूरी नहीं आईफोन होगा तभी आप एकदम पढ़ पाओगे, नॉर्मल पढ़ने वाला बंदा कैसे ही पढ़ सकता है। क्वेश्चन नंबर 12 के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? तो आज की डेट में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध, मतलब बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है, वो लेजर प्रिंटर है। क्यों? क्योंकि लेजर प्रिंटर की खासियत है इसकी जो प्रिंट होती है बिल्कुल क्लियर होती है, मतलब प्रिंट की जो गुणवत्ता होती है, प्रिंट की जो गुणवत्ता होती है वो बिल्कुल बेहतर, बिल्कुल बेहतरीन होती है, उसको लेजर प्रिंटर कहते हैं। अच्छा, लेजर की फुल फॉर्म क्या होती है? What is the full form of laser? Laser की फुल फॉर्म क्या होगी? तो लेजर की फुल फॉर्म होती है light amplification for, light amplification for stimulated, लिख लेना इंपॉर्टेंट है, stimulated emission of radiation, stimulated emission of radiation, ये फुल फॉर्म होती है लेजर की। लेजर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो थियोडर मैनन नाम के व्यक्ति के द्वारा लेजर का आविष्कार किया गया था। क्लियर है? चलें आगे भाई, क्लियर है? आपके पास पतंजलि का फोन है, मेरे पास कौन सा है? मेरे पास तो भाई मोटोरोला है, ठीक है। हाँ पढ़ लो, ये नहीं आने वाला कि किसके पास कौन सा फोन होगा। अभी मैं क्वेश्चन पूछूंगी, अभी मैं टेस्ट लूंगी, अभी तो मैं क्वेश्चन करवा रही हूँ, क्योंकि डांट नहीं पड़ रही है आप लोगों की, इसलिए आप लोग पढ़ाई भी नहीं कर रहे हो, और बिना पढ़ाई के कुछ नहीं मिलने वाला, ठीक है। किस्मत कुछ नहीं होती, मेहनत सब कुछ होती है। क्वेश्चन नंबर 13 देखो, व्हाट्सएप में कितनी फोटो एक बार में दी जा सकती है? अगर आप व्हाट्सएप में किसी को फोटो देना चाहते हो तो व्हाट्सएप में एक साथ आप कितनी फोटो को दे सकते हो, बताइए जरा, बताना है आंसर क्या होगा इसका। अरे इंकजेट प्रिंटर का इस्तेमाल किया जाता है किसके लिए? देखो उसकी गुणवत्ता अच्छी नहीं होती, प्रसिद्ध का मतलब होता है पॉपुलर, जो अच्छी चीजें करता है। अगर क्वेश्चन आता ना कि ज्यादातर कौन सा क्वेश्चन, मतलब ज्यादातर या जो मोस्ट सेलिंग है या जो बिल्कुल किफायती है, अगर किफायती प्रिंटर की बात करती, इकोनॉमिकल प्रिंटर की मैं बात करती, जो ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है, ज्यादा नंबर में इस्तेमाल किया जाता है, तो वहां पर मेरा इंकजेट प्रिंटर होता।
लेकिन क्वेश्चन पूछा गया है कि मोस्ट पॉपुलर, पॉपुलर का मतलब होता है प्रसिद्ध, जिसमें ज्यादा चीजें हो, जो ज्यादा क्वालिटी देता हो, तो ज्यादा क्वालिटी देने वाला लेजर है। ठीक है, चलिए क्लियर। तो व्हाट्सएप में एक बार में कितनी फाइल सेंड कर सकते हैं? 300, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अच्छा एक और क्वेश्चन पूछ रही हूँ, व्हाट्सएप में एक बार में कितने एमबी का डेटा शेयर हो सकता है? एक बार में कितनी बड़ी फाइल शेयर कर सकते हो व्हाट्सएप के अंदर, बताना जरा। हाँ 30 इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, 30 बिल्कुल सही आंसर है। एक बार में कितने एमबी का डेटा व्हाट्सएप में शेयर हो सकता है? अगर आप कोई फाइल शेयर करना चाहते हो तो मैक्सिमम उसकी जो साइज होती है फाइल की वो कितनी होनी चाहिए? 50, अच्छा 25, पिटाई करूंगी जो 25 बोल रहे हैं। 25 एमबी ईमेल व्हाट्सएप दोनों एक साथ घुसा दो। 25 एमबी की फाइल इलेक्ट्रॉनिक मेल में चाहिए होती है, व्हाट्सएप में पैंसठ एमबी चाहिए होती है। व्हाट्सएप में पैंसठ एमबी तक की फाइल चली जाएगी, लेकिन ईमेल में 25 एमबी चाहिए होती है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 देखो, 14 क्या दिया हुआ है? निम्नलिखित में से बिंग सर्च इंजन किसका उत्पाद है? बिंग इनमें से कौन सी कंपनी का बनाया गया सर्च इंजन है? क्वेश्चन नंबर 14 के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? पंजाब पुलिस के लिए बोल रहे हो, देखो मैं अपनी कुछ क्लासेस आपको बताती हूँ, उन क्लासेस से कवर हो जाएगा अगर आपको बिल्कुल कंप्यूटर नहीं आता और आप एकदम से लेना चाहते हो तो। ठीक है, मैं कुछ क्लासेस बताती हूँ। क्वेश्चन नंबर 14 देखो, बिंग माइक्रोसॉफ्ट का एक प्रोडक्ट है। एप्पल का कौन सा सर्च इंजन है? सफारी। सफारी एप्पल का सर्च इंजन है। गूगल का सर्च इंजन कौन सा है? अरे गूगल खुद सर्च इंजन है। गूगल क्रोम वेब ब्राउजर है और गूगल एक सर्च इंजन है। ठीक है, क्लियर है? बस चलो याद रहेगा, आगे चलें। हाँ बिल्कुल ठीक है। हाँ देखो अब मैं बोल रही हूँ, जितने बच्चे यहाँ पर हैं जिनका एग्जाम सर पर आ चुका है और आपने कंप्यूटर की तैयारी नहीं करी, ठीक है, देख लो। वैसे तो ये परेशानी की बात है क्योंकि आप लोग नहीं पढ़ते हो, एग्जाम के टाइम पे पढ़ते हो, पर अब मैं आपको डांटूं उससे अच्छा है मैं आपको सॉल्यूशन दे दूँ। जिन बच्चों के कंप्यूटर कमजोर है और जिनका पेपर अभी आने वाले 2-4 दिन के अंदर ही आने वाला है, आप कंप्यूटर की मैराथन देख लेना। आप यूट्यूब पे डालिएगा marathon, computer marathon by Preeti ma'am Exampur, आप ये डालना है यूट्यूब पर और यहां पर आपको मेरी मैराथन दिख जाएगी। कौन सी मैराथन लेनी है, क्योंकि मैराथन बहुत सारी हो चुकी है। आपको मैराथन लेनी है एक तो जिसमें लिखा हुआ है एक क्लास कंप्यूटर खल्लास, ठीक है, एक क्लास कंप्यूटर खल्लास, ऐसे करके कुछ लिखा होगा, ये वाली दे लेना। एक मेरी मिनी मैराथन है, मिनी मैराथन के नाम से है, ये ले लेना।
एक क्लास कंप्यूटर क्लास, ऐसी दो क्लास मिल जाएंगी। ये मैंने दिल्ली पुलिस में ली थी, चेक करना मिल जाएगी आपको। एक मैंने एनटीपीसी के लिए ली है, वो एक क्लास की मैराथन है, उसमें टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस करवाए हैं, हंड्रेड या टू हंड्रेड। आप केवल इन तीन या चार क्लास को ले लो, आपको कंप्यूटर बहुत अच्छे से आ जाएगी और आप स्कोर भी अच्छा करके आओगे, ठीक है। ये उन बच्चों के लिए है जो लास्ट टाइम पे जागते हैं ना, तो ये क्लास देख लेना, ठीक है, लिख लेना, स्क्रीनशॉट ले लो बेशक। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर देखेंगे पंद्रह। एसईओ की फुल फॉर्म क्या होती है? What is the full form of SEO? SEO की फुल फॉर्म क्या होती है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? एसईओ की फुल फॉर्म क्या होगी बताना है आपको। चलो आना स्टार्ट हो चुका है, बिल्कुल। Search engine optimisation full form होती है किसकी? एसईओ की, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है। इसका काम क्या होता है? देखो, जब भी आप कोई चीज सर्च करते हो, सबसे ज्यादा जो वीडियोस ऊपर उठ के आती हैं वो एसईओ की वजह से आती हैं। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, सर्चिंग करने पर जो वीडियो पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें नंबर पर होती है वो एसईओ की वजह से होती है। ज़्यादातर लोग उन्हीं वीडियोस को प्रिफर करते हैं। जैसे आपने लिखा कि भाई अफगानिस्तान में क्या चल रहा है, तो ज़्यादातर पब्लिक ने जो वीडियो देखी होगी वही वीडियो पहले नंबर पर उठकर आ जाएगी, उसी को एसईओ का काम कहते हैं। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन वही कहलाता है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सोलह, स्क्रॉल बार कितने प्रकार के होते हैं? स्क्रॉल बार कितने टाइप के होते हैं बताइए जरा। स्क्रॉल बार कितने प्रकार के होते हैं, आंसर बताना है बेसिकली। तो स्क्रॉल बार दो प्रकार के होते हैं। जब मैंने आपको एमएस वर्ड पढ़ाया था और उसमें विंडोज बताई थी, बताई थी, सबसे ऊपर वाला बार कहलाता है टाइटल बार, टाइटल बार के नीचे आता है मेन्यू बार, मेन्यू बार के नीचे आता है स्केल बार, एक साइड में होता है स्क्रॉल बार जिसको हम बोलते हैं वर्टिकल स्क्रॉल बार, जो पेज को ऊपर या नीचे करता है। एक बॉटम में स्क्रॉल बार होता है, हालांकि वो इतना बड़ा नहीं होता है, छोटा सा होता है, इतना होता है। इसको बोलते हैं हम हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार क्योंकि ये लेटा हुआ होता है। और इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है पेज को बाएं और दाएं तरफ मूव करना। दो तरीके के स्क्रॉल बार होते हैं, एक होते हैं वर्टिकल जो पेपर को अप एंड डाउन करते हैं, और एक होते हैं हॉरिजॉन्टल जो पेज को बाएं या दाएं करते हैं, मतलब लेफ्ट या राइट में शिफ्ट करते हैं, बाएं या दाएं में शिफ्ट करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्रह, क्या दिया हुआ है? बैकग्राउंड के किसी प्रोग्राम को फॉरग्राउंड में लाने के लिए निम्न में से किस कमांड का इस्तेमाल किया जाता है? अगर कोई प्रोग्राम बैकग्राउंड में है। जैसे मैंने तीन चार फाइल खोली, मैंने सपोज मैंने व्हाट्सएप भी ओपन कर रखा था, मैंने क्रोम भी खोल रखा था, अचानक क्या होता है, अचानक मेरे पास कॉल आता है, कौन बनेगा करोड़पति से, प्रीति मैडम आप खेलना चाहती है कौन बनेगा करोड़पति, ठीक है। अचानक मेरे पास आता है कॉल, एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। अब मेरे पास कॉल आया, अब कॉल आया तो ये दोनों प्रोग्राम जो मेरे थे, जो मैं चला रही थी, जिनको स्विच करके, ये दोनों प्रोग्राम मेरे बैकग्राउंड में पहुंच जाएंगे। अब जैसे ही कॉल कट गया, मैंने बोल दिया हाँ भैया मैं खेल लूंगी। जैसे मैंने कॉल काटी, ये दोनों प्रोग्राम मेरे बैकग्राउंड में थे। अब मैं इन दोनों प्रोग्राम को अपनी पहली स्क्रीन मतलब फ्रंट एंड पर लाना चाहती हूँ, तो इनमें से कौन से इनमें से कौन सी कमांड का इस्तेमाल करूंगी? बिल्कुल सही, फॉरग्राउंड में लाना है, एफजी कमांड का इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है। बेसिकली कमांड का इस्तेमाल किया जाता है सीयूआई वाले ऑपरेटिंग सिस्टम में, कैरेक्टर यूजर इंटरफेस वाले ऑपरेटिंग सिस्टम में, जिसमें हम इस्तेमाल करते हैं किसका, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का और माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम का। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 देखेंगे, 18 क्या दिया हुआ है, किसी कॉलम की चौड़ाई कम करने के लिए निम्न में से कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? यदि आप किसी कॉलम की चौड़ाई को कम करना चाहते हैं तो आप इनमें से कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? क्वेश्चन नंबर 8 के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो अगर आपको कॉलम की चौड़ाई कम करनी है तो ऑल्ट के साथ लेफ्ट एरो, और अगर बढ़ानी है तो राइट एरो का इस्तेमाल कर लेना। यहाँ पर कम करने की बात की गई है तो आंसर होगा ऑल्ट के साथ लेफ्ट एरो, मतलब इस वाले एरो का आप इस्तेमाल करेंगे। क्वेश्चन नंबर 19 क्या दिया हुआ है, पढ़ना है, इसको बताना है। लाइनक्स फाइल सिस्टम के में विभिन्न यूजर पासवर्ड कहाँ पर सुरक्षित रहते हैं? क्वेश्चन नंबर 19 में कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 19 के लिए, 19 के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा बताना है फटाफट से। बिल्कुल पूछता है भाई, जितने बच्चे क्लास देख रहे हैं एक बार क्लास को लाइक करो फटाफट से, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करना है, ठीक है। बिल्कुल सबको चैनल सब्सक्राइब करना है, चाहे आप बैंकिंग के स्टूडेंट हो, चाहे आप हरियाणा के स्टूडेंट हो, चाहे आप एमपी के स्टूडेंट हो, चाहे आप normal one day competitive triple C की तैयारी कर रहे हो, यूपी कांस्टेबल या फिर यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हो, एसएससी जीडी, ठीक है। चलो, लाइनक्स फाइल सिस्टम पे पासवर्ड को एटसेट्रा और शेडो में रखा जाता है। ये जितने बच्चे पासवर्ड बता रहे हैं ना, ये मिलाकर कि यहाँ पर भी पासवर्ड है और इसमें भी पासवर्ड है तो पासवर्ड आंसर होगा, उनको मैं बता दूं।
बीन यूजर पासवर्ड ये विंडो वाले ऑपरेटिंग सिस्टम में इस्तेमाल किए जाते हैं। यहाँ पर लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम की बात की जा रही है, तो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में हम ईटीसी और शेडो वाले ऑप्शन में पासवर्ड को स्टोर करते हैं। Question number 20, Libre Office Writer में फुल स्क्रीन मोड की शॉर्टकट की क्या होती है? और हालांकि ये फुल स्क्रीन मोड में लिब्रे ऑफिस ही नहीं, मैं एमएस ऑफिस की बात करूंगी। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस या एमएस वर्ड में अगर आप किसी चीज को फुल स्क्रीन करना चाहते हो तो उसकी शॉर्टकट की इसमें से क्या होगी? देखो, एक तो फंक्शन की होती है F11, इसका काम भी होता है स्क्रीन को फुल कर देना, फुल स्क्रीन कर देना। और इनमें से कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग होगा बताओ? और कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाएगा बताना है फटाफट से क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 20, 20 का आंसर क्या आ जाएगा? बिल्कुल ठीक है, कंट्रोल के साथ शिफ्ट, शिफ्ट के साथ जे। अगर आप किसी छोटी स्क्रीन को बड़ा करना चाहते हो F11 का भी इस्तेमाल कर सकते हो और कंट्रोल शिफ्ट जे का भी इस्तेमाल किया जाता है। फेसबुक आईडी बनाने के लिए न्यूनतम कितनी उम्र की आवश्यकता होती है? फेसबुक को कब स्टैब्लिश किया गया? फेसबुक के सीईओ कौन है या डायरेक्टर कौन है? बताना जरा, डिटेल्स बताओ सारी। फेसबुक की न्यूनतम आयु कितने साल का बच्चा फेसबुक चला सकता है? क्वेश्चन नंबर 21 कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? आंसर बताना है जल्दी से। चलो आंसर आना स्टार्ट भी हो चुका है, वेरी गुड। 13 साल न्यूनतम आयु होती है, 13 ईयर होती है। फेसबुक को 2004 में स्टैब्लिश किया गया मार्क जुकरबर्ग के द्वारा, मार्क जुकरबर्ग नाम के व्यक्ति के द्वारा। क्लियर। व्हाट्सएप भी अब इसी के अंदर, फेसबुक के अंतर्गत ही आ गया। फेसबुक ने फेसबुक पेज भी बना लिया, फेसबुक चैट भी बना लिया, मैसेंजर भी बना लिया। तो फेसबुक अब धीरे धीरे बहुत आगे बढ़ चुका है। क्वेश्चन नंबर 22, और पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करने वाली सोशल नेटवर्किंग साइट भी फेसबुक ही है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 22 क्या दिया हुआ है? निम्नलिखित में से सीपी कमांड के बारे में किससे मदद मिलती है? सीपी कमांड, एक मिनट रुकना, चलो करना एक बार, क्वेश्चन को पढ़ती हूँ मैं। क्वेश्चन नंबर 22 का बताना है, 22 के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बताना है फटाफट से। सीपी नहीं, सिटी कमांड आना चाहिए था यहाँ पर अकॉर्डिंग टू मी।
या फिर देखो यहाँ पर ना क्वेश्चन में मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है, यहाँ पर इसको ना कमांड पूछनी चाहिए थी, केवल हेल्प के लिए कौन सी कमांड का इस्तेमाल होता है तो हेल्प आती। इस क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ है, इसको छोड़ देना ना, इस वाले क्वेश्चन को ड्रॉप कर देना, इसको छोड़ दो, इस क्वेश्चन में गड़बड़ है। क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं, ठीक है, उस क्वेश्चन में थोड़ी सी गड़बड़ थी, उसको छोड़ देना, उसके अलावा हम कोई और सा क्वेश्चन कर लेंगे। बस इतना याद रखना, हेल्प के लिए कौन सी शॉर्टकट की होती है, एफ वन हेल्प के लिए इस्तेमाल की जाती है। लिब्रे ऑफिस में किसी डॉक्यूमेंट से बाहर निकलने के लिए कौन सी कुंजी का उपयोग किया जाता है? अगर आप किसी डॉक्यूमेंट से बाहर निकलना चाहते हो लिब्रे ऑफिस में, तो लिब्रे ऑफिस में कंट्रोल प्लस क्यू का इस्तेमाल होता है। क्यू का मतलब होता है क्विट, मैं छोड़ना चाहती हूँ किसे, तो यहाँ पर लिब्रे ऑफिस की फाइल को। और अगर आप एम एस वर्ड की बात करेंगे तो एम एस वर्ड में प्रोग्राम को बंद करने के लिए, क्लोज करने के लिए, प्रोग्राम को बंद करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल होता है, तो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, ठीक है, ये होता है एम एस वर्ड के अंदर। और लिब्रे ऑफिस में क्विट आता है, कंट्रोल प्लस क्यू आता है। क्वेश्चन नंबर 24 देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी sound file Libre Office Impress में जोड़ी जा सकती है? इनमें से एक ही तो साउंड फाइल है। हाँ चलो बताओ, लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस या फिर एम एस पावर पॉइंट में कौन सी साउंड फाइल को आप जोड़ सकते हो? इनमें से कौन सी ऐसी फाइल है जिसमें ध्वनि है, जिसमें आवाज आएगी? कौन सी ऐसी फाइल है? वही आंसर हो जाएगा। बताओ क्वेश्चन नंबर 24 के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? क्वेश्चन नंबर 24 के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? बिल्कुल सही, एक ही साउंड फाइल है, बाकी तो है ही नहीं। ऑप्शन ए वेव इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। एम पी थ्री ये भी एक साउंड की फाइल है। क्लियर, ऑप्शन ए इसका आंसर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 25 देखेंगे क्या दिया हुआ है। 25, निम्नलिखित में से कौन सा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? इनमें से किसको आप एक मोबाइल के अंदर नहीं चला सकते? कौन सा ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो मोबाइल में नहीं चलेगा, कतई नहीं चलेगा? बताओ। हाँ वे बिल्कुल सही आंसर है भाई, डब्ल्यू ए वी बिल्कुल करेक्ट है। बताइए जरा जल्दी से कौन सा ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो मोबाइल के अंदर नहीं चलेगा? विंडो 10 अभी मैंने बताया, नोकिया लूमिया आया था उसमें विंडो चली थी, उसमें विंडो 10 भी चली थी। डीओएस इसको भी छोड़ो। iOS Macintosh Mac operating system iPhone के अंदर चलते हैं, सिम्बियन भी चलता है। लेकिन डीओएस की अगर मैं बात करती हूँ तो डीओएस एक कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसकी फुल फॉर्म है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, इसकी फुल फॉर्म होती है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, और ये एक प्रकार का C U I base character user interface है। ये कैसा है? ये कैरेक्टर यूजर इंटरफेस वाला ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसके अंदर आपको खुद से कमांड लिखनी पड़ेगी।
और ये केवल और केवल सिस्टम पर चलता है, ये कंप्यूटर पर चलता है, ना कि मोबाइल पर। मोबाइल पर ये सारे चलते हैं। विंडो, आईओएस, सिम्बियन, ये सारे विंडो किसके हैं? मोबाइल फ़ोन के ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्वेश्चन नंबर 26 देखेंगे क्या दिया हुआ है 26 के अंदर। निम्नलिखित में से किस हैकिंग को सीखने पर गवर्नमेंट जॉब मिलती है? भाई इनमें से कौन सी हैकिंग सीखोगे तो गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी, बताओ जरा, बताइए जरा फटाफट से, इनमें से कौन सी हैकिंग आप सीखोगे तो आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी? मतलब एग्जाम देना पड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है ना। जैसे शाही, मैंने ब्लू हैट हैकर बताए थे ना, नीली टोपी वाले, उनको बुलाया जाता है कि भैया आओ हमारी एप्लीकेशन में कमी बताओ, और उनको बहुत अच्छी अमाउंट पैसे भी मिलते हैं, ठीक है। कौन सी हैकिंग सीखते हैं वो लोग? एथिकल हैकिंग सीखते हैं। एथिकल का मतलब होता है अच्छी हैकिंग, पारंपरिक हैकिंग, सामने वाले को परेशान करने के लिए नहीं, सामने वाले की कमी बताने के लिए, ठीक है। देखो दो तरीके के लोग होते हैं, दो तरीके के लोग हैकिंग करने वाले भी होते हैं। एक जो बताएगा कि भैया आपकी प्रोग्राम में ये कमी आ रही है, इसको ठीक कर लो, नहीं तो कोई फ़ायदा उठा के ले जाएगा। और दूसरे जो उस कमी पर अटैक करते हैं ताकि प्रोग्राम ही नष्ट हो जाए, ठीक है। तो ये एथिकल हैकर्स होते हैं जिनका इस्तेमाल किया जाता है किसके लिए? ब्लू हैट हैकर के तौर पर, जिनको गवर्नमेंट खुद बुलाती है। आरोग्य सेतु बना था तब गवर्नमेंट ने बुलाया था, बहुत सारे एथिकल हैकर को बुलाया गया था बेंगलोर से, पुणे से, ठीक है, तब जाकर उसको लॉन्च किया गया। क्वेश्चन नंबर 27, इंस्टाग्राम से क्या तात्पर्य है? इंस्टाग्राम किसे कहते हैं? देखो ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं आजकल, क्योंकि पेपर बनाने वालों की भी जनरेशन गैप हो गई है। इंस्टाग्राम क्या है बताओ जरा फटाफट से, और कब लॉन्च की गई थी? इंस्टाग्राम क्या है और इसको कब लॉन्च किया गया था, बताना है आंसर क्या होगा इसका। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, इंस्टाग्राम को कब लॉन्च किया गया था, फटाफट से आंसर बताना है क्या होगा इसका। चलो बिल्कुल, इंस्टाग्राम एक सोशल नेटवर्किंग साइट है जिसका इस्तेमाल किया जाता है फोटोज, वीडियोस डालने के लिए, चैटिंग करने के लिए। एक तरीके से बोल सकते हो फेसबुक का छोटा सा प्रारूप है, ठीक है, जिसको सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर 2010, अगर मैं बात करती हूँ इसको कब लॉन्च किया गया था, तो इंस्टाग्राम को 6 अक्टूबर 2010 में लॉन्च किया गया था, ठीक है। अब इंस्टाग्राम के ऑनर कौन है, कोई बताएगा? इंस्टाग्राम किस कंपनी का बनाया गया प्रोडक्ट है? तो इंस्टाग्राम को फेसबुक के द्वारा बनाया गया है। बताओ फेसबुक ने कितना मतलब पूरी बादशाहत हासिल कर ली है। इंस्टाग्राम फेसबुक का एक प्रोडक्ट है, क्या है ये? फेसबुक का एक प्रोडक्ट है।
किसके द्वारा बनाया गया था? तो केविन और, और दूसरे व्यक्ति थे केविन और माइक में गाना गा रहे थे, केविन और माइक। इंस्टाग्राम को दो व्यक्तियों के द्वारा बनाया गया, एक थे केविन और दूसरे थे माइक। इन दोनों व्यक्तियों ने मिलकर इंस्टाग्राम को, मतलब फेसबुक में काम करते थे, इन्होंने वहीं से इंस्टाग्राम को बना दिया। इंस्टाग्राम फेसबुक का प्रोडक्ट है जिसको 2010 में लॉन्च किया गया था। ठीक है, एक सोशल नेटवर्किंग साइट जो फेसबुक का छोटा सा प्रारूप है। क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से किसमें एशियाई टाइपोग्राफिक का एहसास होता है? इनमें से किसको एशियन टाइपोग्राफिक कहा जाता है पर्टिकुलरली? बताना है आंसर क्या होगा। अक्टूबर 2010, बिल्कुल ठीक है। किसी के घर भतीजा भांजा हुआ हो उसके बर्थ डेट से याद कर लेना भाई, ईयर से। क्वेश्चन नंबर 28 का कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? इनमें से कौन सी एशियन टाइपोग्राफिक है? तो भाषा, लैंग्वेज, इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। अच्छा, लैंग्वेज से एक चीज याद आई, क्या? लैंग्वेज कन्वर्टर कितने प्रकार के होते हैं? लैंग्वेज कन्वर्टर कितने प्रकार के होते हैं? हाउ मेनी टाइप्स ऑफ भाषा अनुवादक? भाषा अनुवादक या लैंग्वेज कन्वर्टर कितने प्रकार के होते हैं? तो ये पर्टिकुलरली तीन प्रकार के होते हैं। एक असेंबलर, असेंबलर का काम क्या होता है? असेंबली भाषा को, असेंबलर का काम क्या होता है? असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में चेंज करना। अब असेंबली भाषा कौन सी होती है भाई? निमोनिक भाषा होती है। निमोनिक भाषा असेंबली भाषा होती है। निमोनिक का मतलब होता है छोटे शब्दों के, बड़े शब्दों के छोटे शब्द लिखना। ठीक है, तो इसको मशीनी भाषा में चेंज करूंगी, असेंबलर का काम होगा। दूसरा होता है आपका इंटरप्रेटर, और इंटरप्रेटर के साथ ही लिख लेना कंपाइलर। तो ये तीन बेसिकली आपके क्या होते हैं? भाषा अनुवादक होते हैं, इसको बोलते हैं हम कंपाइलर। ठीक है, इंटरप्रेटर कंपाइलर का एक ही काम होता है, ये दोनों उच्च स्तरीय भाषा को, हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी भाषा में बदलते हैं। जब दोनों एक ही काम करते हैं तो दोनों में अंतर क्या होगा? बिल्कुल अंतर होगा। क्या अंतर है? इंटरप्रेटर लाइन को पढ़ के लाइन को बदलता है, ये लाइन बाय लाइन डेटा को कन्वर्ट करता है, और कंपाइलर सारे के सारे डेटा को एक साथ कंपाइल कर देता है। Whole data one time compile. Clear? Program को कंपाइल करने के लिए कौन सी शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल किया जाता है? कंट्रोल प्लस एफ नाइन का इस्तेमाल किया जाता है प्रोग्राम को कंपाइल करने के लिए। सी, सी प्लस प्लस किसका इस्तेमाल करती हैं? कंपाइलर का इस्तेमाल करती हैं प्रोग्राम को चलाने के लिए। ठीक है, सारी चीजें आगे चलें, लिख भी रहे हो?
मैं रीजनिंग की क्लास कौन सी बात कर रही हूँ? एप्लीकेशन पे भी चल रही है रीजनिंग, यूट्यूब पर भी चल रही है। यूट्यूब पर सुबह नौ बजे चलती है, एप्लीकेशन पर आपकी साढ़े सात बजे चलती है। दो दिन में कंप्यूटर का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा एप्लीकेशन में। तो परिवर्तन वाले बच्चे जो पहले पढ़ रहे थे रीजनिंग, उनके लिए फिर दो दिन बाद, मतलब मैं थर्सडे से या देखते हैं वेडनेसडे से स्टार्ट कर देते हैं फिर, ठीक है। हाँ, वो ग्यारह बजे चलेगी। ओके, चलो आंसर बताओ जल्दी से, क्या होगा इसका? ट्रिपल सी के लिए क्या करूं, चलो बताती हूँ अभी, इसको लास्ट रख लो फिर। लाइनक्स में कैलेंडर देखने के लिए कौन सी कमांड का उपयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर क्या होगा? तो कैलेंडर को देखने के लिए कैल नाम की कमांड का इस्तेमाल किया जाता है। कैलेंडर मतलब पंचांग, आज कौन सी तारीख है, ये सारी चीज़ें। क्वेश्चन नंबर 30 लास्ट होगा और ये आपका आज का होमवर्क है। अब मैं पहले बता दूं, आप में से जो बच्चे पूछ रहे हैं बहुत सारी चीज़ें। क्वेश्चन नंबर 30, टॉप 25 की क्लास है, बट जल्दी हो गई, कोई बात नहीं, 30 क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 आप लोगों का होमवर्क होगा और इसका आंसर आप लोगों को ऑफलाइन कमेंट करके ज़रूर देना है। भाई अपने प्यारे प्यारे मासूम हाथों को थोड़ा सा कष्ट देने का प्रदान करें। थोड़ा सा टाइम लगता है, मुश्किल से, मैं अगर बात करती हूँ ना, मुश्किल से 2 मिनट भी नहीं लगते। आपको कमेंट करना है, आंसर बताना है कौन सा ऑप्शन होगा, ठीक है। इसी के साथ अब वो बच्चे जो मुझसे पूछ रहे हैं, देखो पेपर अपकमिंग कौन कौन से आने वाले हैं जिसमें कंप्यूटर आएगा। ट्रिपल सी वाले बच्चे पहले तो, जिनको ट्रिपल सी के बारे में पूछना है ना, मैंने एक लिब्रे ऑफिस की मैराथन ली हुई है, लिब्रे ऑफिस की मैराथन देख लेना, डाल देना, आपको मिल जाएगी। Libre Office Exampur marathon by Preeti ma'am मिल जाएगी आपको, ठीक है। ये ट्रिपल सी के बच्चों के लिए। बाकी मैंने जो मैराथन आप लोगों को बताई है 3-4, उसको आप देख सकते हो, मैंने पीछे बताई थी, स्क्रीनशॉट ले लेना देखकर। जिन बच्चों का हरियाणा में एग्जाम है, क्योंकि हरियाणा के एग्जाम आ रहे हैं बिल्कुल, फीमेल कांस्टेबल एंड एसआई, ठीक है, उन बच्चों के लिए क्या है कि भाई मैंने सी की, सी प्लस प्लस की, पाइथन की थ्योरी करवा रखी है, एक बार इसको पढ़ लेना। ये वाली मैराथन तो सभी को लेनी है, चाहे आप किसी भी एग्जाम में बैठ रहे हो, ठीक है। हरियाणा वालों को अलग से ये लेनी होती है, मैंने इसकी थ्योरी भी करवा रखी है, ये थ्योरी क्लास भी ले लेना। और कल ही मैंने इसके क्वेश्चन करवाए हैं टॉप हंड्रेड, टॉप हंड्रेड क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस, इन्हीं तीनों भाषा पर आधारित हैं, एनसीईआरटी वाले क्वेश्चंस हैं, इनको भी ज़रूर कर लेना, ठीक है। बस आप इसको करके जाओगे ना, आपको बिल्कुल रिग्रेट नहीं होगा कि मैंने कंप्यूटर नहीं पढ़ी, अच्छे से और आराम से निकलेगा, ठीक है। पर देखो पढ़ना आपको ही है, बहानों को थोड़ा सा छोड़ दो कि ये क्लास नहीं हुई, ऐसे नहीं हुआ, वैसे नहीं हुआ, ठीक है। एग्जाम किसको निकालना है? आपको निकालना है। मेहनत कौन करेगा? आप करोगे। तो इसलिए दूसरों को ब्लेम करना बंद करो, खुद पर मेहनत करो और वो ज़रूर रंग लाती है, ठीक है।
चलो बस, तो ये आपका होमवर्क रह जाएगा, इसका आंसर आप लोगों को ऑफलाइन कमेंट करके करना है। क्लास अच्छी लगी हो तो बिल्कुल भाई एक बार क्लास को लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और जो बच्चे नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब करो। और भाई हरियाणा वाले बच्चे जल्दी से कर दो इसको 1 लाख का चैनल, बाकी एग्जामपुर का तो 6 मिलियन हो चुका है, बाकी सभी बैंकिंग वाले भी सब्सक्राइब करो और एमपी वाले भी सब्सक्राइब करो चैनल को, ताकि ग्रोथ होती रहे, चैनल बढ़ता रहे ना। फैमिली बड़ी होती है तो खुशी नहीं होती, नया मेंबर आता है घर में तो होती है खुशी। चलो क्लास को करते हैं यहीं पर एंड, मिलते हैं कल अपनी टाइम पर ठीक 1 बजे और बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ। और इसकी पीडीएफ मैं परीक्षागढ़ के टेलीग्राम ग्रुप पर, हरियाणा एग्जाम्स बाय एग्जामपुर के टेलीग्राम ग्रुप पर और एग्जामपुर के ऑफिशियल एप्लीकेशन पर डलवा दूंगी, वहां से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए क्लास को करते हैं एंड, मिलते हैं कल, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।
चले थे जिस जानिब वो रास्ता तमाम हुआ, मैं गुजरता रहा और ये सफर आसमान हुआ। साथियों, ढाई साल में अपने एग्जामपुर परिवार को 100 करोड़ व्यूज समर्पित होने पर पूरे अपनी फैकल्टी स्टाफ, अपने पूरे सपोर्ट स्टाफ, एडिटर, टाइपिस्ट, छोटे से लेकर सभी बड़ों को बहुत बहुत धन्यवाद। और सबसे बड़ा धन्यवाद हमारे सभी उन विद्यार्थियों को, उनके परिवार वालों को, जिन्होंने हम पर भरोसा किया और हमें इतने कम समय में बिल्कुल एकदम छोटे से एग्जामपुर को आज 100 करोड़ व्यूज तक पहुंचाया। आप सभी का एक बार फिर से बहुत ज़्यादा धन्यवाद। चले थे जिस जानिब।